हेलो एवरिवन वल्कम टू माई योट्यूब चैनल आप सभी का स्वागत है मारे आज के इस वीडियो में और फ्रेंट्स आज 17 नोवंबर को एक बड़ी न्यूज आई है रेलवी का ओफिशल नोटिस जारी हो चुका है येलपी टेकनिशन जेई और गुड्स गाड का पूरा शडियूल यहां पे जारी हो चुका है तो चली ओफिशल नोटिस पे चलते हैं और देखते हैं कि कौन सा नोटिस है और किस वेकेंसी के रिगार्डिंग है पूरा अपडेट आपको इस वीडियो में मिलेगा मेक शूर कि छोटे से वीडियो को आप एंट तक देखें चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए तो फ्रेंट्स आप मैंसे काफे सारे स्टूडेंट को बता होगा अभी कुछ दिन पहले 9 November 2023 को Ministry of Railway की दरफ से एक नोटिस जारी हुआ था बेसिकली कॉलकाता की वेबसाइट पे आया था और यहाँ पर GDC का जो एक्जाम है उसकी एक्जाम डेट्स बताई गई थी कॉलकाता की दरफ से और यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 15 December, 22 December और 23 December को यहाँ पर GDC एक्जाम कराने की जो बात है वो इस नोटिस में कही गई थी देखो यहाँ पर एक ओर नोटिस सामने आया है जिसमें GDC का कंप्लीट शेडियूल जारी हो चुका है और कब से कब तक आपके एक्जाम चलने उस सारी चीज़े बताईए तो चली ऑफिशन नोटिस पर चलते हैं उसके बाद हम लोग चीज़े डिसकस करते हैं तो यहाँ पर जो लेटेस्ट नोटिस है वो रेल्वे रिक्रूटमेंट सेल साउथ सेंटरल लेल्वे सिकंदराबाद की तरफ से आया है कल की डेट में यानि कि 16 नोवंबर 2023 का नोटिस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बेसिकली सब्जेक्ट में बताया गए है पॉब्लिशिंग एलिजिबल लिस्ट टू आफ केंडिडेट हूँ है अगे बोला गया फरदर टू दा एलिजिबल लिस्ट आफ केंडिडेट पॉब्लिश डेट इटेट 27-10 164 more candidates have been made eligible यानि की 27-10 में एक लिस्ट आई थी उसी में 164 candidate को अब यहाँ पर यह एड किया जा रहा है और eligible candidates इसमें add हुए है आगे यहाँ पर उन्होंने बताया है the updated rejection list of 239 candidates with reason for rejection is unclosed यानि की 239 candidates जो reject हुए है जिनका form accept नहीं हुआ है वो भी यहाँ पर लगाई गई है और वो भी आप लोग देख सकते हैं All the eligible employees are advised to be ready for CBT which will be held as per the schedule तो यह शड़िगूल यहाँ पर आ चुका है और जैसा कि आप देख सकते हैं 15 December, 22 December और 23 December बिल्कुल जो same dates यहाँ पर कॉलकाता वाले notice में बताई गई थी वो ही यहाँ पर बताई गई है 15 December यानि कि Friday को first shift में यहाँ पर जो exam है candidate of ALP technician with ITA trade only जिन लोगोंने ITA के अधार पर ALP technician में apply किया है उनका exam 15 December 2023 को होगा 22 December को जो है candidate of technician with 10 plus 2 जिन्होंने 10 plus 2 आवाली technician की post पर apply किया है उन लोगों का exam यहाँ पर 22 December को होगा और 23 December को जो junior engineer के लिए जिन्होंने apply किया है वो यहा पर GDC वाले aspirant के लिए देखो GDC के form भी आए ठीक है बहुत जल्दी form फिल करा के पूरा schedule भी जारी हुआ ठीक है और यहाँ पर जो exam conducting agency है उसका भी चैन हुआ तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं GDC हो या internal exams हो उन सभी पर railway बहुत अच्छे से काम कर रहा है लेकिन open market की vacancy को लेकर railway को साप सूंग जाता है इतने बड़े Twitter campaign के बाद भी कोई official बयान नहीं आया है चली आगे future में जो भी होगा उसका update आपको दूगा वैसे 30 November को फिर से जो है एक Twitter campaign करने की बात हो रही है लेकिन मुझे जहां तक लगता है कि अब अगर notice नहीं आया तो चात्र बहु काम में दे दूगा वहाँ पर भी आप देख लेना बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फिचर अपडेट्स पाने के लिए